नमस्कार दोस्तों, मैं Pulkit mohan singla, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। दोस्तों, आज हम एक और किसी की स्टोरी के विषय में बात करेंगे। टोटका ऐसा किया गया कि घर में खाने से ही फोबिया हो गया, घर में खाना खाना बंद कर दिया। ये कहानी है एक बच्चे की जिसके ऊपर टोटका किया था एक लेडी ने, जिसका बच्चा खुद का खाना नहीं खाता था, तो उसने किसी तांत्रिक के कहने पे उतारा कर दिया इस दूसरे बच्चे पे। एंड, uh, स्कूल के उसके लंच में उसने अपने बच्चे को एक अलग से लंच दिया कि इसको खिला दियो। एंड उससे क्या हुआ कि वो बच्चे की प्रॉब्लम, जो उसकी औरत के बच्चे की प्रॉब्लम थी कि वो घर में खाना नहीं खाता था, वो प्रॉब्लम इस दूसरे बच्चे में आ गई। एंड ये बच्चा जब उसके बाद घर आया, इसने ये नहीं बताया कि वो किसी का दिया हुआ प्रसाद वगैरह खा के आ रहा है, खाना खा के आ रहा है किसी का और बच्चे का, पर इसने घर आने के बाद खाना खाना बंद कर दिया। इसने कहा मैं घर में जो है जो भी बनता था ये नहीं खा के देता था, स्कूल गोइंग बच्चा था। एंड इसने कहा मैं बाहर खाऊंगा जो खाऊंगा। And what he use to do is के वो स्कूल की ही कैंटीन में खा पी के आ जाता था एंड घर पे खाना नहीं खाता था। शाम को बाहर खेलने के लिए क्रिकेट वगैरह निकल जाता था एंड वहीं की वहीं ठेले वेले से मोमोज़ वगैरह, ये सब चीज़ें खा के या सैंडविच बर्गर खा के आ जाता था, पर घर पे खाना नहीं खाता था। अजीब और गरीब बीमारी, अजीब और गरीब फोबिया कि घर पे खाना नहीं खाना। एक्चुअली ये किसी negativity के कारण था जो ए, जिसने एक फोबिया का रूप ले लिया, जो पहले किसी और को थी प्रॉब्लम, पर किसी के कहने पे दूसरे पे उतारा कर दिया गया। और ये सबसे गंदी हैबिट है कि आप अपनी प्रॉब्लम को किसी और के ऊपर मंड रहे हो। आपके ऊपर किसी ने किया तो इसका मतलब ये नहीं है कि अब आप किसी और को वो प्रॉब्लम दे दो। और मेरे पास इतने सारे केसेस इस चीज़ के आते हैं कि लोग अपना उतारा करके दूसरे को खिला देते हैं कि खुद पीछा छुटाओ, दूसरा भुगतेगा भुगतने दो। और जब वो आप उसके आप सामने देखते हो कि जो सिम्टम आपको रहता है वो उसको रहे क्योंकि आपने उतारा कर दिया और वो इंसान तड़प रहा है, तब भी दया नहीं आती कि हमने क्या किया। मतलब आपने आपके साथ गलत हुआ तो अब आपने और भी बड़ा अपराध कर दिया दूसरे के साथ गलत करके उतारा करके आप उसको खिला रहे हो, ये महा बड़ा अपराध है। किसी का कोई कसूर नहीं है तो भी आप उसको प्रेत रोगी बना रहे हो, विक्टिम बना रहे हो, उसको परेशान कर रहे हो, उसको ऐसी चीज़ चिपटा रहे हो जो शायद उसको बर्बाद कर सकती है, जो वो झेल ना पाए। आपने उतारा करना है, उतारा करके कहीं आप डाल दो, आप चौराहे पे डाल दो, किसी पेड़ के नीचे डाल दो, पर आप किसी इंसान को वो चीज़ खिला रहे हो, ये अपने आप में बहुत गलत बात है और अपने आप में वाकई में एक पाप है, बहुत बड़ा पाप है। तो उन्होंने एक डेस्परेशन में कर दिया और वो बच्चे को ये प्रॉब्लम होने लगी और उसके माँ बाप ने शुरू में उसको खूब डराया, धमकाया, मारा पीटा भी, पर वो बच्चा आ, मतलब इतना ज़िद्दी हो गया था कि घर तक छोड़ने को तैयार था, सोलह सत्रह साल का लड़का, कि भाई चाहे कुछ हो जाए मैं घर पे खाना नहीं खाऊंगा, मेरे को नहीं अच्छा लगता खाना घर का, मुझे उल्टी आती है। And literally he use to vomit when he use to see the food. बाहर कैसी गंदी प्रिपरेशन है बन रहा है, बाहर खा के आता था।
एंड उसके साथ दिक्कत क्या थी, जो टोटका हुआ था, जो उसका उतारा किया था, वो टोटका एक में स्पिरिट इन्वॉल्वमेंट थी, जिसमें एक गरीब इंसान की, मजदूर की स्पिरिट थी, जिस मजदूर ने पूरी ज़िंदगी सड़क का ही खाना खाया था, जिसने घर का खाना नसीब ही नहीं किया था और जिसको स्वाद चढ़ा हुआ था सड़क के खाने का। तो वही इसके अंदर ट्रेट्स आने लगे थे कि वो बाहर ही जो रेडी वगैरह पे मिलता है खाना एंड उसी की तरफ वो अट्रैक्टेड होता था, अदरवाइज़ वो खाना खाता ही नहीं था और मैक्सिमम टाइम वो भूखा रहता था एंड उसको उस वैसा अच्छा लगता था। एंड क्योंकि उसमें जो स्पिरिट इन्वॉल्वमेंट थी वो स्पिरिट वही थी जिसकी भी मजदूर की थी, मैक्सिमम टाइम उसको एक टाइम खाना मिलता था और वो भूखा रहता था। वही ट्रेट्स इसमें आए। जब ध्यान के माध्यम से ये चीज़ें मैंने बताई तो वो लोग दंग रह गए। उन लोगों को इस चीज़ पे यकीन नहीं हुआ कि ऐसा कैसे हो सकता है, मतलब कितनी विचित्र बात है ये। एंड लिटरली ये मेरे लिए भी बहुत विचित्र था कि ये देखना कि कैसे कैसे केसेस डिफरेंट आते हैं। एंड uh, मैंने उनको बार बार कहा कि इसने ज़रूर कहीं से खाया है कुछ और ये भोजन के माध्यम से ही इसको दिया गया है। एंड वो कहते थे नहीं, हम तो अपना खाना देते रहे हैं इसको, स्कूल जब ये जाता था और इस भोजन के माध्यम से तो नहीं हो सकता है, ये किसी का खाना नहीं खाता। तो मैंने कहा आप इससे पूछो, ये बता नहीं रहा है या ये झूठ बोल रहा है कि इसने कुछ खाया है। तब उसने लड़के ने बड़ी मुश्किल से बताया कि उसने किसी लड़के का लंच खाया था। एंड अक्सर जनरली बच्चे आपस में एक दूसरे का लंच खाते हैं तो ये आम बात है, ये नोटिसेबल बात ज़्यादा नहीं लगती है। एंड पर उस स्पेसिफिकली लंच के साथ उसमें लड्डू था और वो लड्डू खाया था। एंड उसके बाद से उसको अंदर से ही पता नहीं खाना देख के वॉमिट आनी शुरू हो गई। एंड ये चीज़ इतनी फास्ट हुई, मतलब it is unimaginable to see कि कई दफ़ा ब्लैक मैजिक्स कितनी जल्दी वर्क करते हैं। एंड जो उसने उतारा करा इतना स्ट्रॉन्ग वे में किसी से करवाया, एंड जिसने भी उसको गाइड किया बहुत गंदा गाइड किया कि तुम किसी और बच्चे पे उतार दो, एंड एंड वो उसका बेस्ट फ्रेंड था, तब भी उसकी मदर को शर्म नहीं आई कि तुम क्या कर रहे हो ये चीज़। एंड वही वाली बात है कि लोग अपनी मुसीबत दूर करने के लिए कुछ भी कर देते हैं। एंड वो जो है क्या कहते हैं, बड़ी मुश्किल से जो लड़का है वो ठीक हुआ। एंड अब वो घर पे खाना खाता है एंड वो भी बहुत धीरे धीरे शुरू हुआ। हमने पहले घर पे रेगुलरली धुनी कराई। सबसे ज़्यादा मज़े की बात थी कि जब हमने घर पे प्लेटिनम धुनी कराई अपनी, तो उसी से with in two three days ही उसने घर पे थोड़ा बहुत खाना पीना शुरू कर दिया। और वो सबसे बड़ा एक टर्निंग पॉइंट था कि हमें इस चीज़ का विश्वास हुआ, because he was very rebellious. मतलब हर चीज़ पे सवाल करना, लॉजिक, ओवर प्रैक्टिकल। बहुत से हमारे पास ऐसे आते हैं केसेस जहाँ बच्चे नहीं मानते इन चीज़ों को, वो नहीं कराना चाहते उतारा, या वो धुनी से चिल्लाते हैं नहीं धुनी नहीं करनी, ये क्या ऑर्थोडॉक्स है, ये वो है, बिकॉज वो उस चीज़ की गंभीरता को नहीं समझते जो negativity उनके पेरेंट्स को अफेक्ट कर रही है, जो उनके धंधे को अफेक्ट कर रही है। उन्हें तो कमाना नहीं पड़ रहा है, कमाना तो पेरेंट्स को पड़ रहा है। अब पेरेंट्स के ऊपर अगर किसी ने ब्लैक मैजिक किया है, काम धंधे पे किया है, तो उस चीज़ को तो क्योर करना है ताकि खर्चे निपटे, पैसे आए घर में।
तो वो शुरू में बच्चा बहुत रिबेलियस था, पर हमने कहा अभी हम इसका उतारा नहीं करेंगे, अभी हम सिर्फ घर में धुनी करेंगे, उसी से देखते हैं हम। एंड जब वो तीसरे दिन ही घर में उसने थोड़ा बहुत खाना शुरू कर दिया तो हमारा कॉन्फिडेंस बढ़ा। हमने कहा चलो इट मीन्स के रेमेडी इसके ऊपर वर्क कर रही है। तो धुनी घर में हमने दो टाइम से तीन टाइम, तीन टाइम से चार टाइम कराई। घर पे उसने, जैसे उसकी मदर को मैंने कहा स्नैक्स वगैरह बना दिया करो, कोई जो बाज़ार में चीज़ें मिलती हैं उसे घर में बना दो, तो वो उसने शुरू किया एंड धीरे धीरे फिर घर पे नॉर्मल खाना भी खाना शुरू कर दिया। हफ्ता दस दिन महीने भर में he was okay, he was eating food. पर मेन चीज़ थी हमें जड़ से उस प्रॉब्लम को ख़त्म करना था, क्योंकि स्पिरिट इन्वॉल्वमेंट थी इस ब्लैक मैजिक में। तब फिर हमने उसके उतारे शुरू कराए हमारे क्रिया वाले नारियल से। जब उतारे शुरू कराए तो वो एनर्जी वापस भागी, जिसने किया था उस पर असर आया और उसने फिर से औरत ने कोशिश की कि मैं फिर अब इसे कुछ खिला दूँ। एंड उसको लिटरली हमने इतना ज़्यादा ताकीद किया कि किसी का भी दिया हुआ नहीं खाना, चाहे कोई भी हो, चाहे रिश्तेदार हो, चाहे पड़ोसी हो, चाहे टीचर हो, चाहे स्टूडेंट हो, चाहे कोई भी हो, किसी कीमत में नहीं खाना। यहाँ तक कि उसके वहाँ किसी बच्चे का बर्थडे था, उस वहाँ तक हमने नहीं जाने दिया, उस तक में नहीं जाने दिया। जो उसमें बढ़ बढ़ती हैं टॉफ़ियाँ, चॉकलेट्स बढ़ती हैं, ये ट्रीट देते हैं बच्चे आपस में, उस तक में नहीं जाने दिया, बिकॉज़ हमें यही डर था कि कोई दोबारा इस पर वो चीज़ को ना कर दे या वो लेडी दोबारा अपने बच्चे के ऊपर से उतार के ना कर दे, क्योंकि जो चीज़ है वो वापस जाती है। तो जब धुनी हुई, उतारे हुई, वो चीज़ वापस वापस गई और ऑटोमेटिकली जब वापस गई, इस पे से हटी तो वापस उसी तरफ गई। तो हमने फिर उसको, उन्होंने उस बच्चा शुरू में वो करता नहीं मेरी तो फ्रेंडशिप का क्या होगा, सब बच्चे जा रहे हैं वो, क्योंकि बच्चा उस चीज़ की गंभीरता को नहीं समझ रहा था। और उसको उसके पेरेंट्स ने समझाया कि तुम्हारे साथ जो प्रॉब्लम हो रही थी, जो एक फोबिया सा बन गया था, क्योंकि वो कई मनोचिकित्सकों को भी दिखा चुके थे एंड दवाई देते थे, सारी चीज़ देते थे, उससे कोई फ़ायदा नहीं हो रहा था, उल्टा और उसके अंदर एग्रेशन बढ़ रहा था। तो फिर हमने कहा कि कुछ टाइम आप इस चीज़ की एहतियात रखो कि किसी का दिया ना खाए और आपके घर का ही खाना खाए। और बाद में जब हम देखेंगे कॉन्फिडेंस आएगा, बाद में देखेंगे कि बाकी लोग ठीक हैं, हर एक की नीयत पहचानो, हमेशा इस बात का ध्यान रखो। और इस स्टोरी से भी आपको ये बताता हूँ, कोई भी बंदा कोई स्पेशली आपके लिए कोई चीज़ लेके आ रहा है, खिला रहा है, खुद नहीं खा रहा या अलग से कोई प्रसाद ला के खिला रहा है, भगवान का प्रसाद बोल के दुनिया टोटके करती है, मत काबू आओ। भगवान का प्रसाद है, भगवान के प्रसाद को ना नहीं करते। ये एक लाइन लोगों ने पकड़ रखी है बेवकूफ़ बनाने की, टोटके करने वालों ने। तो आपको क्या पता वो भगवान का प्रसाद आज भगवान को कौन देखने जा रहा है या उस इंसान की नीयत को कौन देखने जा रहा है। तो भगवान का प्रसाद कह के कोई कुछ खिला रहा है, मत लीजिए, उसको पहले खिलाइए, तू खा वही से पहले। भगवान के प्रसाद को ना नहीं करते, इस नाम पे इतने टोटके होते हैं, इतने टोटके होते हैं कि आप सोच भी नहीं सकते। हमारे पास इतने केसेस आते हैं जहां प्रसाद के नाम पे ही टोटका हुआ है। मैं वैष्णो देवी से प्रसाद पड़वा के लाई हूँ, तुम खा नहीं सकते, मैं वहाँ से लेके आया हूँ, मैं इधर से लाया हूँ। कौन देखने जा रहा है, आया बंदा वहाँ से वाकई में आया है कि नहीं।
आप इस बात को देखिए ना, किसी की शक्ल पे थोड़ी लिखा है उसकी क्या नीयत है, कैसी है। दूर से हाथ जोड़ लो, कोई भी प्रसाद है खुद जाओ, खुद लाओ, खुद का चढ़ाया हुआ प्रसाद वो खाओ। फिर भी कोई भी बंदा पता नहीं किस नीयत से, किस मन्नत से, किस उतारे से का प्रसाद ला रहा है, क्या पितरों का ला रहा है, दूसरे के पितर का तो प्रसाद खाना ही नहीं चाहिए। तो आप या कोई अपनी विपदा या मुसीबत के एवज में प्रसाद चढ़ा के आया है उसका दे रहा है, तो वो चीज़ हमेशा सतर्क रहो, मत खाओ। और यहाँ ये गलती यही हुई, बच्चे मीठे के लालची हो जाते हैं, खा लेते हैं। तो आज भी उसकी मदर धुनी करती है और बीच बीच में नारियल उतारे करती रहती है। हालांकि शुरू में हमने फ्रीक्वेंटली सात आठ महीने तक लगातार उसके नारियल के उतारे कराए थे और बढ़ा बढ़ाते चले गए थे हम नारियल के उतारे। अब यह है कि हम बीच बीच में महीने दो महीने का गैप दे देते हैं, फिर नारियल उतारे उसकी मदर खुद ही करा देती है। तो क्योंकि उसको यही रहता है कि मेरा बच्चा थोड़ा सा ऐसा है कि वो नहीं वो कर पाता, मना नहीं कर पाता, कुछ भी खाने पीने की चीज़ें अब वो खा लेता है, बाहर जो मिल रही होती हैं, कोई बच्चा लेके आता है या फ्रेंड्स लेके आते हैं, वो खा लेता है, वो नहीं मानता। तो उसने कहा as a for a safer side मैं करती रहूँगी। बाकी अब वो ठीक है, घर पे खाना खा रहा है, सारी चीज़ें। एंड लिटरली वो चीज़, ये चीज़ इतनी अजीब थी कि मतलब सोच के कि घर पे खाना नहीं खाना, बाहर खाना है। एंड लकीली ये जो है जल्दी वो चीज़ ठीक हुई एंड उस बच्चे की। एंड आज भी मैं कई दफ़ा सोचता हूँ इस स्टोरी के बारे में, तो यही बहुत अजीब सा लगता है कि मतलब कैसे कैसे लोग जो है टोटके करते हैं, मतलब लिटरली मतलब इट्स शेमफुल ऑल्सो। एंड और जो जिस पे बीत रही है उसके लिए कितनी, मतलब कोई नॉर्मल वो कहेगा घर पे खाना नहीं खाना, बाहर कह रहा है, कोई बड़ी बात नहीं है, but still it is a very serious matter कि बंदा घर पे खाना छू ही नहीं रहा। मतलब बहुत अजीब था ये स्टोरी हमारे लिए। बट ये है कि हमने इसको क्रैक डाउन किया, ठीक किया एंड काफ़ी फिर हमें जो है अच्छा फील हुआ जब वो बच्चा नॉर्मली घर पे खाना खाने लगा। हाँ, अब हालांकि उसकी मदर अब क्या करती है, एक्सपेरिमेंट करती रहती है, नई नई अच्छी अच्छी डिशेज उसके लिए बनाती है कि ताकि वो घर के खाने से बोर ना हो, कि कहीं कहीं ये रीज़न ना बना दे, तो ताकि वो घर पे ही खाना खाए। हालांकि वो बाहर भी खाता है, घर पे भी खाता है, पर वो जो एक फोबिया हो गया था कि घर का खाना देखते ही वॉमिट आना, खाना ही नहीं है, खाना है तो बाहर रेडी का खाना है, वो चीज़ ठीक हो गई। तो वो काफ़ी एक अच्छा वो रहा। तो आपको भी यही सीखने को मिलता है इससे कि किसी का भी दिया हुआ मत खाइए, प्रसाद वरसाद खासकर सजग रहिए, थोड़ा सा सजग रहेंगे तो आप बहुत सी इन चीज़ों से बचे रहेंगे। ये रोग बहुत गंदा है, या तो नहीं सही इलाज मिला तो या तो पागल खाने पहुंचा दिए जाओगे, या डॉक्टरों द्वारा पागल करार दिए कर दिया जाओगे, या साइकोलॉजिस्ट द्वारा आपको मेडिसिन पे रखा जाएगा, क्योंकि वो तक इस चीज़ को नहीं पकड़ सकते। वो सिर्फ मेडिकल टर्म से चलेंगे, वो अंदरूनी जो रोग है, जो negativity का है, उसको नहीं जानते, ना पकड़ सकते हैं, ना उस चीज़ का वो इलाज ढूंढ सकते हैं। और सही तांत्रिक मिलना, सही इंसान मिलना जो आपका इलाज ठीक कर दे, ख़राब ना करे, वो बहुत कम है। लोग भटकते रह जाते हैं, पता नहीं इतनी जगह होके आते हैं हमारे पास जब वो फ़ोन पे बात करते हैं, इतनी जगह धक्के खा के आते हैं कि आधे से ज़्यादा वो मतलब उनका भगवान तक पे से विश्वास उठ जाता है। तो इसीलिए जो है better late than never, better safe than sorry. तो सजग रहोगे, मना कर दोगे प्रसाद को तो हो सकता है आधे से ज़्यादा लोग जो थोड़ा बच के चलते हैं इन चीज़ों से, जो मैं हमेशा कहता हूँ चौराहे से दूर रहो, किसी का दिया हुआ मत खाओ, अमावस वगैरह पे ज़्यादा उल्टे सीधे काम मत करो, बाहर रात को मत डोलो। थोड़ी बहुत ये प्रिकॉशंस ऐसी हैं कि इससे आपको कभी ये रोग होगा ही नहीं, ना प्रेत रोग होगा, ना आपको कुछ झेलना पड़ेगा। तो थोड़ी सी सावधानी रखिए और हमेशा सजग रहिए। अपने बच्चों को भी हमेशा गाइड कीजिए कि वो सजग रहें, किसी का दिया ना खाएं। अगर आप धुनी मंगाना चाहते हैं अपने घर की शुद्धि के लिए, या अगर आपको लगता है कि आप पे इस तरीके की आपदा है या कोई भी आपको फोबिया हो रहा है, कोई भी negativity हो रही है, तो आप हमारे क्रिया वाले nariyal मंगवाइए, इनसे utara कीजिए। मिनिमम तीस nariyal मंगाइए एक महीने के लिए, ताकि वन मंथ में ही आपको पता लग जाएगा। कुछ ही दिन में आपको हल्का महसूस होना शुरू हो जाएगा। बस सिंपली हमारा nariyal लेना है, यहाँ टच करना है, अपने सर के ऊपर से सेवन टाइम्स घुमाना है उल्टा, और उसको जला देना है कपूर पे। किसी भी पैन में जला दो या हवन कुंड में, लकड़ी और कपूर डाल के, ओपन एरिया में करके। ऐसा लगेगा कि जैसे पता नहीं शरीर से क्या बाहर निकल गया, क्योंकि जितनी भी हाई है, नज़र है, टोक है, अब तक की लगी हुई, सपोज आपको प्रेत रोग नहीं है, भूत प्रेत ज़्यादा नहीं है मान लेते हैं, और आप वैसे ठीक हो, पर जितनी भी अभी तक आप तीस साल के हो, चालीस साल के हो, पचास साल के हो, अभी तक जितनी भी हाई नज़र टोक आपने ले रखी होगी अपने ऊपर, जो भार पैदा कर रही होगी आपकी औरा पे, वो सब निकलनी शुरू हो जाएगी और पुराने से पुराने काम बनने लगेंगे, हेल्थ इंप्रूव होने लगेगी, अच्छा फील होने लगेगा, हल्का महसूस होने लगेगा और आप खुद फील करोगे कि एकदम नया सा जीवन हो गया, क्योंकि वो जो चीज़ें रोक रही थी वो हट जाएंगी। ये चीज़ें दिखती नहीं है पर इनका वर्क ये हमेशा करती हैं। कोई भी आपके प्रति नेगेटिव थॉट रख रहा है और आपके प्रति नेगेटिव बोल रहा है तो वो चीज़ आपको इफेक्ट ज़रूर करेगी। तो ज़रूर आप आजमाइए और आप खुद देखेंगे आपको फ़ायदा हो रहा है। मंगा सकते हैं, आपको simply mobile number eight one three zero double three one double zero seven पे whatsapp मैसेज करना होगा। नंबर दोबारा बोल रहा हूँ, eight one three zero double three one double zero seven. लोग मुझे कहते हैं आप बहुत जल्दी जल्दी नंबर पढ़ते हो, तो हमें कई दफ़ा कन्फ्यूजन हो जाता है। बाकी डिस्क्रिप्शन में नंबर दे रखा है, तो आप उसमें नंबर नोट कर सकते हैं। वेबसाइट पे जाके भी dhuni और nariyal ऑर्डर कर सकते हैं और फ़ोन नंबर पे whatsapp पे भी ऑर्डर कर सकते हैं। consultation बुक करके मुझसे फ़ोन पे भी बात कर सकते हैं, अपने पर्टिकुलर प्रॉब्लम से रिलेटेड सॉल्यूशंस ले सकते हैं। तो इसी तरह सुनते रहिए, प्यार देते रहिए। कमेंट्स में बताइएगा वीडियो कैसी लगी। लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए चैनल को, बेल बटन दबा दीजिए फॉर द नोटिफिकेशंस. मैं हूं आपका दोस्त Pulkit mohan singla.